नमस्कार साथियों, मैं सत्येंद्र सिंह तक्षशिला एकेडमी के डिजिटल मंच पर आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज हम current_aafairs को लेकर फिर से आपके सामने हाजिर हुए हैं। कल हमने पढ़ा था राजस्थान साहित्य अकादमी अवार्ड जो कि udaipur ने दिए थे। आज current_aafairs का एक और मुद्दा लेकर आए हैं सामने आपके पुरस्कारों से संबंधित, जिसमें आपके राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति के जो अवार्ड हैं बीकानेर द्वारा दिए गए हैं, उनके बारे में आज चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि इनकी घोषणा आज हो चुकी है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा सेशन। राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी द्वारा ये दिए गए अवार्ड हैं और ये अवार्ड कब के हैं? दो हज़ार बाईस तेईस के हैं, जो कि अभी दिए जाने की घोषणा कर दी गई है। नामों की घोषणा क्या हो गई है? कर दी गई है। अगली स्लाइड के मैं आपको ये अवार्ड्स के बारे में बता रखा है कि ये दिया किसके, देखो घोषणा किसने की है देने की, तो आपको अभी मैंने बता दिया था। इस अकादमी के जो अध्यक्ष हैं शिवराज छंगाणी ने इसकी क्या की है, घोषणा की है। पहला क्वेश्चन। इसके बाद में बात करेंगे सूर्यमल मिश्रण पुरस्कार जो है वो किसे मिला है, तो ध्यान रखना ये मिला है मधु आचार्य को। किसे? मधु आचार्य आशावादी को मिला है। और ये कहाँ की हैं, तो ध्यान रखना ये रहने वाली हैं बीकानेर की। और इस पुरस्कार के स्वरूप उनको इकहत्तर हजार रुपये की राशि दी जाएगी। आगे बात करते हैं इक्यावन हजार वाले पुरस्कार कौन कौन से हैं। इक्यावन हजार रुपये जिनकी राशि है, मतलब इक्यावन हजार रुपये राशि वाले जो पुरस्कार हैं वो हैं वो हैं आपके कौन कौन से। देखो तीन पुरस्कार हैं। गणेशी लाल व्यास उस्ताद पद्म पुरस्कार जो कि ओम नागर को मिला है, जिनका संबंध कहाँ से है? जिनका संबंध आपके बारह से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि शिवचंद्र भरतिया गद्य पुरस्कार, देखो ये पद्य पुरस्कार था तो ओम ओम नागर है जो कि बारह के हैं, जबकि गद्य पुरस्कार है वो मिला है कमल रंगा जो कि बीकानेर के हैं। इनकी एक कृति आपको काफ़ी याद भी रही है, फेमस भी रही है, कमल रंगा की थी आलेखू अम्बा, है ना, उसको अवार्ड भी मिला था। तो ये वही कमल कमल रंगा है। इनका संबंध कहाँ से है? तो इनका संबंध आपके बीकानेर से। और मैं बात करूं मुरलीधर व्यास राजस्थानी कथा साहित्य पुरस्कार किसे मिला है, तो ध्यान रखना चर्चा में बहुत फेमस कलेक्टर हैं ये आपके डॉक्टर जितेंद्र सोनी, जो कि हाल ही में कहाँ के कलेक्टर हैं? ये आपके हाल ही में अलवर के जिला कलेक्टर हैं। ठीक है, इनकी काफ़ी रणखार भी इनकी ही रचना है आपके डॉक्टर जितेंद्र सोनी की। ठीक है, आगे बात करते हैं इकतीस हज़ार रुपये राशि वाले पुरस्कार कौन कौन से हैं, तो इकतीस हज़ार रुपये जिसकी राशि है वो पुरस्कार आपके सामने ये रहे। पहला है बाबजी चतर सिंह अनुवाद अवार्ड। पहले कौन सा है? अनुवाद पुरस्कार है जो कि आपके राजू राम बिजराणी बिजारणिया को मिला है, जो जिनका संबंध है लूणकरणसर से। और आपको पता होगा कि लूणकरणसर कहाँ पर है, ये आपके बीकानेर में है। कहाँ पर है? बीकानेर में। राशि कितनी? इकतीस हज़ार मैंने ऊपर ही लिख दिया था। ठीक है, और देखो सावर दैया पहली पोथी पुरस्कार कौन सा? सावर दैया पहली पोथी पुरस्कार जो कि मोहनपुरी को मिला है। इनका संबंध कहाँ से है? वस्त्र नगरी भीलवाड़ा से है। राशि वही इकतीस हजार है। ठीक है, बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू राजस्थानी बाल साहित्य अकादमी पुरस्कार, ये दूसरी बार मिल रहा है, इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान रखना। ये मिला आपके किरण बादल को जो कि रायसिंह नगर के हैं। कहाँ के हैं? रायसिंह नगर के हैं। वही राशि कितनी है? इकतीस हजार की राशि। बात करूँ प्रेम जी प्रेम राजस्थानी युवा लेखन पुरस्कार, राजस्थानी युवा लेखन पुरस्कार मिला है देवीलाल महिया को जो कि लूणकरणसर बीकानेर के हैं। आप देख रहे होंगे अधिकतर जो अवार्ड हैं आपके बीकानेर शहर के आ, लोगों को दिए गए हैं। ठीक है, आगे बात करें राजस्थानी महिला लेखन। देखो ये युवा लेखन था तो देवीलाल का नाम आएगा, महिला लेखन का नाम जिससे आएगा तो उसका उनका नाम आ जाएगा कृष्णा आचार्य। इनका भी संबंध कहाँ से है? इनका संबंध भी आपके बीकानेर से। और आगे बात करूँ मैं राजस्थानी साहित्यिक पत्रकारिता, पत्रकारिता जो अवार्ड है वो किसे मिला है? वो मिला है राजस्थली पत्रिका को मिला है, श्री डूंगरगढ़। और श्री डूंगरगढ़ कहाँ पर है? ये भी आपके बीकानेर में है। आगे बात करते हैं हम इक्यावन हज़ार रुपये का जो राजस्थानी भाषा सम्मान है, राजस्थानी भाषा सम्मान किसे दिया गया है? इक्यावन हज़ार का ये दिया गया आपके चंद्र प्रकाश देवल को, जिनका संबंध कहाँ से है? जिनका संबंध अजमेर से। इनके बारे में कल हमने राजस्थानी राजस्थानी जो साहित्य पुरस्कार थे उसमें भी इनका नाम हमने देखा था। इनका संबंध कहाँ से है? इनका संबंध आपके अजमेर से। अगला है आपके राजस्थानी साहित्य सम्मान। राजस्थानी साहित्य सम्मान ये मिला है डॉक्टर अर्जुन देव चारण को, जिनका संबंध कहाँ से है? जिनका संबंध आपके जोधपुर जिले से। आगे बात करता हूँ राजस्थानी संस्कृति सम्मान। कौन सा संस्कृति सम्मान? तो संस्कृति सम्मान कहाँ से? ब्रिज रतन जोशी को मिला है और ये कहाँ के हैं? ये भी आपके बीकानेर के हैं। और अंतिम पुरस्कार है आपका राजस्थानी प्रवासी साहित्यकार सम्मान। साहित्यकार सम्मान मिला है रामबख्श को, जो अभी कहाँ के निवासी हैं? ये आपके मुंबई के निवासी हैं। ठीक है, चलें आगे अगली स्लाइड पर। ये कुछ नाम हैं जिस जो कि इकतीस हजार रुपये का आगी बाण सम्मान मिला है इनको। कौन सा सम्मान मिला है? आगी बाण सम्मान मिला है। कितने लोगों को मिला है? चौदह लोगों को मिला है। कहाँ कहाँ से हैं इसके बारे में मैंने सारी डिटेल लिख दी है, आप देख भी लेना। नंद किशोर शर्मा नाम एक बार बोल देता हूँ, इनका संबंध जैसलमेर से है। मेहरचंद धामू परली का हनुमानगढ़ से इनका संबंध है। चांद कौर जोशी इनका संबंध जोधपुर से है। दीनदयाल ओझा इनका संबंध आपके जैसलमेर से है। सोहनदान चारण इनका संबंध आपके जोधपुर से है। और भोगीलाल पाटीदार इनका संबंध डूंगरपुर जिले से है, प्रथम जैविक जिला भी यही है। भंवरलाल भ्रमर इनका संबंध भी कहाँ से है? बीकानेर से है। अगला है आपके गौरीशंकर भावुक पुरस्कार जो कि तालछापर के रहने वाले हैं, इनको सॉरी गौरीशंकर भावुक को मिला है, जिनका संबंध कहाँ से? तालछापर, और तालछापर कहाँ पर है? चूरू में। आगे बात करता हूँ पुरुषोत्तम पल्लव, इनका संबंध कहाँ से? udaipur से है। ये सारे वो लोग हैं जिनको ये कौन सा आगीबाण सम्मान मिला हुआ, चौदह लोगों को। ठीक है, चौदह चौदह के नाम बता रहा हूँ आपको।
श्याम जांगिड़ चिड़ावा, और चिड़ावा कहाँ आता है? यह आता आपके झुंझुनू में। कहाँ आता है? झुंझुनू में चिड़ावा आता है। आगे गोपाल गोपाल व्यास सम्मान है, सॉरी गोपाल व्यास है, इनका संबंध कहाँ से? बीकानेर से है। उपेंद्र अणु, इनका संबंध ऋषभदेव से है, और ऋषभदेव कहाँ आता है? यह आप आता है udaipur में, ठीक है, udaipur में। आइए बात करता हूँ मुकुट मणिराज की, इनका संबंध कहाँ से? शैक्षणिक नगरी, औद्योगिक नगरी कहाँ से? कोटा से है। और लास्ट है आपके बिशन सिंह मतवाला, इनका संबंध कहाँ से है? बीकानेर से। ये वह है चौदह नाम हैं जिन्हें आगे सम्मान मिला गया है, ठीक है। ये सारे अवार्ड्स के बारे में मैंने चर्चा की है। राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी द्वारा बीकानेर द्वारा ये अवार्ड दिए गए हैं। इनकी घोषणा सॉरी दिए क्या गए हैं, मतलब घोषणा कर दी गई है। किसने की है? इस अकादमी के अध्यक्ष शिवराज छंगाड़ी द्वारा की गई है, जिसकी स्थापना आपको मैंने सब कुछ बता दिया है, पत्रिका के बारे में बता दिया है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलता हूँ नए वीडियो के साथ में। जय हिंद।